नीतीश जी अगर सार्वजनिक रूप से घोषणा करें कि आरजेडी से उनका संबंध टूट गया, घोषणा करें, उसके बाद गठबंधन में NDA में फिर से शामिल होने की बात होगी तो फैसला बीजेपी के लोग करेंगे, लेकिन नीतीश जी के लिए पैरवी हम जरूर कर देंगे। बात हमने उस समय कही थी, अब सारी चीजें साफ साफ दिखने लगी है, प्रमाणित होने लगी है। हम तो उसी वक्त कहते थे कि आरजेडी के साथ जाकर तेजस्वी के नाम की घोषणा नीतीश जी के द्वारा किया जाना आत्मघाती कदम है। आज साबित हो रहा है कि कैसे आत्मघाती कदम है। जेडीयू अब कहीं का नहीं रहा, नीतीश जी की साख मिट्टी में मिल गई इन लोगों के कारण। तो कुल मिला जुला कर जो हमने कहा था वह सच साबित होता हुआ दिख रहा है।
ऐसी स्थिति में अगर नीतीश जी आपको इनवाइट करें, जिस चीज़ के लिए आपने आगाह किया वो चीज़ होता दिख रहा है। अब नीतीश जी बैकफुट पर दिख भी रहे हैं। अटल जी का उन्होंने बड़ाई किया है, कहा है कि पहली बार मुख्यमंत्री मुझे बनाने में अटल जी का हाथ था। तो आप बैक होने की स्थिति में हैं कि
नहीं नहीं, अब हम नीतीश जी बैक होंगे, हम क्यों बैक होंगे? हम तो जो जो बात हमने कही वही बात अब सच साबित हो रही है। तो हमारा लाइन सही साबित हुआ, नीतीश जी का लाइन गलत साबित हुआ, तो बैक तो उनको होना है, हमको कहाँ बैक होना है।
तो साथ देंगे अगर वो बैक आते हैं NDA में तो?
नहीं नहीं, NDA में आते हैं तो NDA में आएंगे तो, तो भारतीय जनता पार्टी को फैसला लेना है। NDA में सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है और लगातार बीजेपी के साथ उनका गठबंधन रहा है, संबंध रहा है, तो फैसला बीजेपी के नेताओं को लेना है। इसमें हम अपनी ओर से कोई टिप्पणी करें।
आप स्वागत करेंगे या फिर उनको मदद करेंगे कि अपनी गलती सुधार करके आ जाए?
नीतीश जी अगर सार्वजनिक रूप से घोषणा करें कि आरजेडी से उनका संबंध टूट गया, घोषणा करें, उसके बाद गठबंधन में NDA में फिर से शामिल होने की बात होगी तो फैसला बीजेपी के लोग करेंगे, लेकिन नीतीश जी के लिए पैरवी हम जरूर कर देंगे।